विद्यार्थियों नमस्कार, मैं Dr.Rajeev Kurele, associate professor, Uttarakhand Ayurved विश्वविद्यालय, आप सभी का ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत करता हूँ। विद्यार्थियों, आज मैं आपको Vati Kalpana का आयुर्वेदिक व्यू और उसका जो मॉडर्न स्वरूप है, जिसको कि टैबलेट के रूप में हम जानते हैं, टैबलेट कल्पना के मैन्युफैक्चरिंग प्रोस्पेक्टिव के बारे में बताएंगे। अर्थात टैबलेट को हम फार्मेसी में कैसे निर्माण कर सकते हैं, इस विषय में हम आज चर्चा करेंगे। आप सभी जानते ही हैं रसशास्त्र और भेषज कल्पना। रसशास्त्र अर्थात जिसमें कि पारद इत्यादि, उपरस, महारस, साधारण रस इत्यादि मिनरल और मेटल द्रव्यों का बहुतायत में प्रयोग होता है, और भेषज कल्पना जिसमें कि मोस्टली हर्ब्स का प्रयोग होता है। इन दोनों में वटी टैबलेट की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। ये अष्टांग आयुर्वेद में रसशास्त्र भेषज कल्पना बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि चिकित्सा का जो चतुष्पाद है उसमें वैद्य के बाद जो प्रधान है वो औषधि है। कहा गया है विषक द्रव्याणु उपस्था था रोगी पात चतुष्टयम। इसीलिए ट्रेडिशनल आयुर्वेद औषधियों से प्रभावी होता है। वैद्य और औषधियाँ अगर कारगर हों तो इसके रिजल्ट भी सकारात्मक और अच्छे आते हैं। इसीलिए कहा गया कि ट्रेडिशनल आयुर्वेद जो है वो टाइम टेस्टेड है, सेफ है और एफिकेशियस है। इससे विभिन्न प्रकार के रोगों का उपचार किया जाता है। Nowadays Ayurvedic medicine are extremely popular and globalize due to it is no harmful effect, it is always natural. इसके ज़्यादातर औषधियाँ जो हैं नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनती हैं। आप सभी जानते हैं कि बटी और टैबलेट प्रिपरेशन, वटी माने पिल्स और टैबलेट माने गुटखा, is the very important dosage form of Ayurvedic drug. Manufacturing of superior efficacy tablet with highest purity and absolute safety is today big challenge for us. That will only possible through the complete knowledge of Bhaishaj Kalpana and Rasashastra.
Vati Kalpana is a manufacturing procedure in which the powder of the raw drug or biomedical or biomineral triturated together with the certain kashaya, kwath, juice or even honey or anything else. The medicine are prepared in the form of pills or further um, some manufacturing process tablet. What is the outcome of Kalkalpana among the five fundamental preparation of Ayurvedic pharmaceutical science? मैंने पूर्व में भी आपको बताया कि दो तरह की कल्पनाएँ होती हैं, आहार कल्प और औषधि कल्प। आहार कल्प का निमित्त पोषण होता है और औषधि कल्प का निमित्त रोगों का निवारण और रोगों ना हो ऐसी व्याधि प्रतिरोधक क्षमता को उत्पन्न करना। तो जो औषधि कल्प है ये पुनः दो प्रकार के होते हैं। एक होता है मौलिक कल्प। मौलिक कल्प में पांच कल्पनाएं आती हैं, जिसमें स्वरस, कल्क, कषाय, शीत और फांट। इसके अतिरिक्त जो भी कल्पनाएं इन पंच कषाय कल्पनाओं की सहायता से बनती हैं उनको मौलिक कल्पना से बनती हैं, उनको व्युत्पन्न कल्पनाएं कहते हैं। डेरिव्ड प्रिपरेशन लाइक वटी, टैबलेट, अवले, तैल, पाक, आसव, अरिष्ट, लेप, धूपन, ointment, cream, whatsoever, so many there are preparation available. और Sarangdhar has mentioned a specific chapter for the preparation of Bati by specific technique in his text. आप सभी जानते हैं कि जितने भी भेषज कल्पना का जो आधारभूत और मुख्य ग्रंथ है वो सारंगधर संहिता है। ये तेरहवीं सदी का ग्रंथ है और भेषज कल्पना के लिए फंडामेंटल ग्रंथ है। आप सभी को पता ही होगा बटी के कई सारे सिनोनिम होते हैं, पिल्स, गुटका, मोदक, वर्ती, गुड़, खंड, तो चक्रिका, पिंडी, वर्ती, बटिका, बटक। तो जितनी भी बटी होती हैं वो स्फेरिकल शेप की होती हैं और बटक बड़े साइज के होते हैं। गुटका चपटे साइज के होते हैं, चक्रिका बड़े साइज में चपटे हुए ज़्यादा होते हैं और मोदक, मोदक मीन्स लड्डू, जो बहुत बड़े साइज की जो गुटकाएं होती हैं उनको मोदक कहते हैं। और यदि मोदक में गुड़ की प्रयोग करी गई हो तो इनको पिंड भी बोलते हैं, पिंडी भी बोलते हैं, गुड़ भी बोलते हैं इनको। और जब बरती एव के आकार की हो, जो दोनों एज पे पतली हो, नुकीली हो, शार्प एज ना हो, एव आकृति की हो, तो उसको वर्ती कहते हैं। अर्थात बीच में मोटी रहती है और किनारों पे पतली होती जाती है, तो इसको बरती कहते हैं। तो इनके साइज के आकार पर, आकृति के आधार पर इनको हम विभिन्न नामों से पुकारते हैं। और जितनी भी बटियां और टैबलेट होती हैं ये 120 mg एक रत्ती से लेके 500 एम जी, ढाई सौ एम जी मुक्ता बनाई जाती हैं और आजकल जो टैबलेट बनाई जा रही हैं निर्माण के लिए वो एक ग्राम और डेढ़ ग्राम तक की अधिकतम बनाई जाती हैं। और इससे ऊपर जो मोदक हैं, मोदक आपके 20 ग्राम से 100 ग्राम तक के हो सकते हैं। तो विभिन्न प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए औषधियों के मान और उनकी आवश्यकता के अनुरूप इनको हम विभिन्न प्रकार से बनाते हैं। और Vati Kalpana play an important role in the pharmaceutics of Ayurveda, owning it many advantage like easy administration, palatability, convenient from the dispensing and transportation. Now come on the definition of tablet. In modern aspect, tablet is defined as the compressed unit dosage form containing medicament or active material with or without excipient. Excipient means assumed to be inert material. According to Indian Pharmacopoeia, pharmaceutical tablet are solid, flat or biconvex dishes, unit dosage form prepared by compressing a drug or a mixture of drug with or without diluent. They vary in shape, differ greatly in size and weight depending on amount of medical substance and the intended mode of administration. Now come on the importance and, uh, why we need tablet dosage form. आप सभी जानते हैं दोस्तों कि टैबलेट और बटी कल्पनाएँ बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रही हैं। उसकी वजह ये है, एक तो जितनी भी मौलिक कल्पनाएँ रही, चाहे स्वरस हो, चाहे कल्क हो, चाहे क्वाथ हो, चाहे फांट हो या शीत हो, इनको 24 घंटे के अंदर हमने यूज करना एक कंपल्सन रहा, माने हम अधिकतम एक दिन में इनको प्रयोग करना है। तो प्राचीन ज़मानों में तो हम मरीज वैद्य डायरेक्ट देखता था, डायरेक्ट कस्टमाइज उनके लिए दोषों की अंशांश कल्पना और रोग का परीक्षण कर तुरंत उनके लिए औषधि का निर्माण फ्रेश औषधियों से करता था। समय के साथ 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 ये पद्धति परिवर्तित हो गई और हमारा रेडीमेड औषधियों का प्रचलन स्टार्ट हो गया। तो रेडीमेड औषधियों का जब प्रचलन स्टार्ट हुआ तो इसके साथ ही औषधियों की सेल्फ लाइफ ज़्यादा रहे इसकी आवश्यकता प्रतीत हुई। और दूसरा ये है कि जितने भी आयुर्वेदिक द्रव हैं बहुधा इनके टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, जैसे कि कुटकी है, कुटज है, बाशा है, जैसे भी आप चिरायता है, जितने भी द्रव आप देखेंगे मोस्टली मुलेठी की तरह और आंवले की तरह और हरड़ की तरह बहुत ज़्यादा टेस्टी और अच्छे नहीं होते हैं। तो इनको प्लीजेंट कैसे पैलिएटिवल हो, कैसे निकला जाए, कैसे रोगी प्रयोग करे, तो एक ये भी विषय रहा। और कई सारे औषधियों की गंध ही अच्छी नहीं होती है, जैसे कि लहसुन है। अब लहसुन को अगर हम ज़्यादा मात्रा में खाएंगे तो हमसे खाते नहीं बनेगा, और लहसुन की अगर टैबलेट अगर मान के चलिए कोई एक्सट्रैक्ट की बनती है तो हम तुरंत खा सकते हैं। तो कई औषधियों की वर्ण अच्छा नहीं होता तो उसको हम कोटिंग के द्वारा मास्क कर सकते हैं टैबलेट में। तो मुख्य रूप से अप्रिय गंध, वर्ण और रस इत्यादि को मास्क करने के लिए टैबलेट की आवश्यकता प्रतीत होती है और आसानी से पैलिएटिवल रहे, जैसे चूर्ण आदि कषाय में डोज बहुत ज़्यादा होती है और चूर्ण में गले में हमें प्रॉब्लम होती है निगलने में, तालू के ऊपर चिपक जाता है थोड़ा पाउडर, तो गला पाउडर का इजी टेकिंग नहीं है बहुत ज़्यादा। अच्छा, दूसरी बात जो महत्वपूर्ण है वो है फिक्स डोज। जितने भी टैबलेट हैं, चूर्ण हैं और इत्यादि कल्क हैं, तो इनके लिए आपको वेट एंड मेजरमेंट करना पड़ेगा, जबकि टैबलेट और कैप्सूल जो भी हैं वो बने हुए एक फिक्स डोज में ही आते हैं। तो इसीलिए टैबलेट और बटी के द्वारा हमें फिक्स डोज में औषधियाँ प्राप्त होती हैं। इसके अतिरिक्त बाहर वातावरण से औषधियाँ, जड़ी बूटियाँ डिकेड हो जाती हैं रस औषधियों को अगर छोड़ दें तो टैबलेट के द्वारा हम इनको प्रॉपर बाइंड करके ग्रेन्यूल बनाकर रख देते हैं, जिससे कि एटमॉस्फेयर का कम से कम इसमें दुष्प्रभाव पड़ता है और ये एटमॉस्फेयर के प्रभाव से सेफ रहती हैं और इनकी मेडिकल प्रॉपर्टी इंटैक्ट रहती है। अब आते हैं हम आपके पास के बटी कल्पना की क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो सबसे फिर से हम रिपीट कर देते हैं, accuracy of dosage form, lighter and compact, ये डोजेज डोज का हल्का और कॉम्पैक्ट डोजेज फॉर्म है। Patient acceptance, objectionable odour and bitter taste can be mask by the coating technique, easiest and cheapest to package and the strip, strip और जितने भी एलू एलू स्ट्रिप है, ब्लिस्टर है और सिंपल स्ट्रिप है, इनके द्वारा जो है हम इसकी स्टेबिलिटी को कई मैनी फोल्ड तक बढ़ा सकते हैं। And easy to swallow with the least tendency to hang up. Sustain release product भी हम पॉसिबल कर सकते हैं। हम जानते हैं सारी औषधियाँ जाती हैं और पेट में घुलती हैं, लेकिन कुछ औषधियाँ पेट में जाके एसिडिटी करती हैं और हम अगर चाहते हैं कि उनका रिजल्ट हमें आंतों में प्राप्त हो, हमें इंटेस्टीन में प्राप्त हो, तो उसके लिए इंटेरिक कोटिंग की टेक्निक भी हम प्रयोग कर सकते हैं।
आप जानते हैं फार्माकोलॉजी में काइनेटिक्स और डायनेमिक्स दो विषय आते हैं। काइनेटिक्स मतलब जिसमें सेल्फ लाइफ जो ड्रग की होती है, कितने देर तक बॉडी में, ब्लड में दवाई काम करती है, तो उसको हम टैबलेट डोजेज फॉर्म में हम सस्टेन रिलीज टैबलेट भी बना सकते हैं, जिसमें कि हम एक पर्टिकुलर टाइम पे उसके प्रभाव को एक बराबर तरीके से मेंटेन रख सकते हैं, बायोअवेलेबिलिटी को प्रचुर रूप से उपलब्ध करा सकते हैं। The greatest chemical and microbiological stability over all the dosage form. आप सभी जानते हैं टैबलेट क्यों पॉपुलर हुई, क्योंकि माइक्रोबियल पॉइंट ऑफ व्यू से, माइक्रोबियल पॉइंट ऑफ व्यू से चाहे छः टेस्ट होते हैं, ईस्ट एंड मोल्ड और टोटल बैक्टीरियल काउंट और एस्चेरिचिया कोलाई, साल्मोनेला टाइफस, स्यूडोमोनास, तो जितने भी ये माइक्रोबायोलॉजिकल स्टेबिलिटी है इसके लिए भी tablet dosage form highly popular और इफेक्टिव रही है। इसके अलावा बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हम इसमें प्रोडक्ट का आइडेंटिफिकेशन भी कर सकते हैं। कई बार हम इसमें एक मार्क कर देते हैं, उसकी अपने कंपनी का भी मार्क करते हैं, प्रोडक्ट का भी मार्क कर सकते हैं। तो product identification is easy and rapid requirement, no additional step when employed the emboss और monogram punch face. Economy, mass production method और machine of the high efficiency and output, they also represent a rapid and economic means dispensing and cost lowest for the all dosage form. आप सभी जानते हैं टैबलेट के लिए पहले तो सिंपल मशीनें चलती थी, पंचिंग मशीनें, पंच के बाद रोटरी मशीनें आई, रोटरी मशीन के बाद आजकल एक्सप्रेस मशीनें आ गई। एक्सप्रेस मशीन के बाद भी इस समय पे हाईएस्ट मल्टी लेयर में मशीनें आ गई, माने एक टैबलेट की आप दो लेयर, तीन लेयर, चार लेयर अलग अलग एक्टिव मटेरियल से बना सकते हैं। यद्यपि आयुर्वेद में इस तरह के अलग अलग लेयर की आवश्यकता का कोई बहुत ज़्यादा टेक्निकल मतलब नहीं है, लेकिन मॉडर्न फार्मास्यूटिकल में तो इनकी कंपेटिबिलिटी अलग अलग द्रव्यों की होती है, इनको अलग अलग टाइम से रिलीज करना होता है। इस हिसाब से ये टेक्नोलॉजी हम सिर्फ टैबलेट में ही प्रयोग कर सकते हैं। आपको मैंने टैबलेट के बहुत सारे लाभ बताए, तो इस कुछ इसकी लिमिटेशन भी है टैबलेट डोजेज फॉर्म की, कुछ इसकी डिसएडवांटेज भी है। जैसे कुछ द्रव जो कि निगलने में टैबलेट आसान नहीं होती। बच्चे हैं, अगर बच्चों को अगर हम टैबलेट दे दें और उनका अगर साइज़ बड़ा है तो उनके लिए जो अनकॉन्शियस पेशेंट्स है जैसे, तो उसको हम लिक्विड में, रसों में हम प्रेफर करते हैं डोज को। बच्चों में भी हम सिरप इत्यादि को प्रेफर करते हैं, महिलाओं में करते हैं। तो इसकी निगलने में डिफ़िकल्टी होना एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है। और कुछ द्रव ऐसे होते हैं जो कि कंप्रेशन के लिए रेजिस्टेंस होते हैं, जैसे कि अगर किसी औषधि में अगर ऑली तैलीय द्रव्य ज़्यादा है, जैसे मान के चलिए कोई आपको तिल की टैबलेट बनानी है, राल की टैबलेट बनानी है, किसी जिसमें कि ऑयल निकलता हो, जिसमें कि अंदर ऑयल हो जड़ी बूटी के अंदर, तो उनको आप अगर कंप्रेस करेंगे तो प्रॉपर कंप्रेशन नहीं होती है, मॉइस्चर ले लेती हैं और प्रॉपर जो है इस उनकी हार्डनेस डेवलप नहीं हो पाती है। तो कुछ द्रव होते हैं प्योर वेटिंग के, स्लो डिल्यूशन प्रॉपर्टी होती है, उनको भी हमें दिक्कत आती है टैबलेट के लिए और बायोअवेलेबिलिटी के लिए। Now come on the type of tablet. आप सभी जानते हैं आयुर्वेद के हिसाब से टैबलेट दो तरह से बताई हैं, अग्नि का प्रयोग करके और बिना अग्नि का। इसी को कहा गया अग्निसाध बटी और अनाग्निसाध, जिसमें अग्नि का प्रयोग नहीं करते। कोई भी औषध द्रव लिया, उसको हमने बाइंडर या पानी के द्वारा या किसी द्रव के द्वारा उसको हमने ट्राइचुएट कर लिया और उसको हमने बिना अग्नि का प्रयोग कर लिया तो अनाग्नि साध हो गया। और अगर हमने उसमें पाक करा और पाक के बाद उसको द्रव्य बनाया, फिर उसको पोर करा, मोल्ड करा और फिर कंप्रेशन करके टैबलेट या बटी बनाई या रोल करा तो उसको अग्निसाध बोलते हैं। मॉडर्न फार्मास्यूटिकल की बात करें तो टैबलेट के कई सारी कैटेगरी में रख सकते हैं, जैसे कि टैबलेट इंजेस्टेड ओरली, वो टैबलेट जिनको हम मुख से प्रयोग करते हैं। जैसे कि इसमें आता है सबसे पहले compress tablet, multiple compress tablet, repeat action tablet, delayed release tablet, जिसमें कि हम एंटारिक कोटिंग करते हैं जिससे कि स्टमक में वो टैबलेट ना घुले, sugar coated tablet, film coating tablet और च्यूएबल टैबलेट, जैसे कि एंटासिड की जितनी भी टैबलेट आती हैं। इसी तरह टैबलेट आती हैं जो कि ओरल कैविटी में ही खाली प्रयोग होती हैं, जैसे कि buccal tablet, sublingual tablet, lozenges, dental cones. कुछ टैबलेट आती हैं जो दूसरे रूट से प्रयोग होती हैं, जैसे इम्प्लांटेशन टैबलेट, वेजाइनल टैबलेट, जिसमें स्किन में ग्राफ्ट करके हम इम्प्लांट कर देते हैं स्किन के सबक्यूटेनियस टिश्यू के अंदर हमें डिजायर्ड रिजल्ट के लिए एक्टिव मटेरियल लाने के लिए। कुछ हम इंटरनल ऑर्गन में भी, बॉडी पार्ट में भी प्रयोग करते हैं। तो इसी तरह और भी टैबलेट आती हैं जिनको कि हम स्टैंडर्ड सॉल्यूशन बनाने के लिए केमिस्ट्री में या अन्य विभिन्न लैबों में प्रयोग करते हैं, जैसे कि effervescent tablet, dispensing tablet, hypodermic tablet, enzyme trituration tablet. तो ये जितने भी क्लास, अगर हम आयुर्वेद की बात करें तो बहुत सारे आयुर्वेदिक बटियों के इम्पोर्टेंट फॉर्मुलेशन हमें दिखाई देते हैं, जैसे कि गुगलू कल्प। जैसे कि गुगलू कल्प में आपने जानते ही हैं त्रिफला गुगलू बहुत फेमस है, कांचनार गुगलू, कैशोर गुगलू, सिंहनाद गुगलू, लाक्षा गुगलू।
नावक गुगलू, मेदोहर गुगलू, रासनादि गुगलू। तो जितने भी गुगलू हैं, त्रयोदशांग गुगलू, सप्तविंशति गुगलू, तो जितने भी गुगलू हैं, आज चिकित्सा में आप देखिए कि जो उतनी भी डिस्पेंसिंग चिकित्सा होती है आयुर्वेद में, व्यवहारिक रूप से कोई भी ऐसा पर्चा रेयर ही मिलेगा जिसमें कोई डॉक्टर अगर गुगलू को ना लिखता हो। इसी तरह गुटका के रूप में जैसे संजीवनी वटी, लशनादि वटी, लवंगादि वटी, कुटजगन वटी, गंधक वटी, विष्टमुंडी वटी, बहुत सारी वटियाँ हमें दिखाई देती हैं। इसी तरह लौह और मंडूर के लिए भी आती हैं, जैसे कि पुनर्नवादी मंडूर बटी, धात्री लौह बटी। रस औषधियाँ भी आजकल आप देखेंगे तो सारी की सारी टैबलेट डोजेज फॉर्म में बनाई जाती हैं, जैसे कि क्योंकि इसमें डोज की फिक्सेशन करना बहुत आवश्यक है। जैसे आरोग्य वर्धनी बटी, रजा प्रवर्तनी बटी, चंद्रप्रभा बटी, कामदुधा रस बटी, नवजीवन रस इत्यादि इत्यादि। आप अगर सारे क्लिनिकल प्रैक्टिस में देखें, सारी दुनिया में देखें, मार्केटिंग को देखें, आयुर्वेद के व्यवसाय को देखें, तो निम्न प्रकार के टैबलेट और बटियों के जो इंडिकेशन हैं, जो अत्यधिक प्रयोग में लाए जा रहे हैं, जिसकी मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड है, उसमें आते हैं जैसे डायबिटीज़ के लिए टैबलेट, ओबेसिटी के लिए टैबलेट, डिसलिपिडीमिया जिसमें कि हमारा कोलेस्ट्रॉल और लिपिड प्रोफाइल डिस्टर्ब हो जाता है, अनियमित हो जाता है, उसके संतुलन के लिए टैबलेटें आती हैं। रसायन या इम्यूनिटी मॉड्यूलेटर, अभी इस समय कोरोना जैसे संकट में रसायन औषधियों की डिमांड स्वतः ही बढ़ गई है। एफ्रोडिजिक यानी कि बाजीकारक औषधियाँ, anti tumour drug, allergic drug, allergy disorder, skin की एलर्जी, ड्रग एलर्जी, एटमॉस्फेयर की एलर्जी, पॉल्यूशन इफेक्ट, इन सभी के लिए बहुत ज़्यादा टैबलेट की आवश्यकता प्रतीत होती है। एंटी एडिक्शन ड्रग, न्यूट्रास्यूटिकल जिसमें कि रिवाइटल की तरह जो हमारे बॉडी के माइक्रोन्यूट्रिएंट हैं और इन सब के लिए जिसमें कि संपूर्ण पोषण हमें प्राप्त हो जाए, सुपर फूड के एक्सट्रैक्ट से बने हुए tablet, granule powder, body buildup के लिए बहुत सारे ये दिनों दिन पॉपुलर होते जा रहे हैं। स्पोर्ट्स मेडिसिन जिसमें कि शिलाजीत और इत्यादि एनर्जी दायक औषधियों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। इसी तरह एंटी अर्थराइटिक और जॉइंट पेन मैनेजमेंट के लिए कैप्सूल और टैबलेट की बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है। तो
हाँ बता देना अपनी गाड़ी तुम तो पढ़ ही सकते हो।
now come on the manufacturing method. अब हम आपको बेसिक एक थॉट बताते हैं, सिद्धांत बताते हैं कैसे औषधियों का निर्माण होता है। सबसे पहले हम प्लांट ओरिजिन का जो भी मटेरियल है उसको हम कलेक्ट करते हैं किसी पर्सनल सोर्स से या मार्केट से, ऑथेंटिक सोर्स से उसको प्रॉपर आइडेंटिफाई कराते हैं और लैब में उसको आइडेंटिटी, प्योरिटी, सेफ्टी के हिसाब से उसको परख कर फार्माकोपिया के अनुरूप उसको जब हम वैलिडेट कर देते हैं, चेक कर लेते हैं, चेक करने के बाद उसको हम फाइन पाउडर में प्रॉपर वेट करते हैं। और फिर जो है जितने भी मिनरल, मेटल इत्यादि हैं उनको अगर हमें फॉर्मुलेशन में आवश्यकता है तो उनको हम अलग से उनका हम निर्माण करके पहले से रख लेते हैं या मार्केट से बने हुए उपलब्ध होते हैं उनको हम मंगा लेते हैं। इसी तरह जितने भी मर्दन के लिए जितने भी खल होते हैं, तो इस तरह हमने प्लांट द्रव्य को और मिनरल और मेटल, सिंदूर, कुपीपक रसायन इत्यादि जो भी फॉर्मुलेशन में लिखा हुआ है उसको हमने अरेंज कर लिया। और अरेंज करने के बाद इन सारे मटेरियल को प्रॉपर मिक्सिंग करते हैं। मिक्सिंग के लिए हम ड्राई मिक्सिंग भी कर सकते हैं, वेट मिक्सिंग भी कर सकते हैं। जो हमारा ट्रेडिशनल तरीका था वो मर्दन के द्वारा था, खल यंत्र में लेके, खरल में लेके उसमें कोई भी लिक्विड फ्लूइड द्रव जैसे कि कोई क्वाथ, किसी सरस, जूस, कोई भी दूध या गौमूत्र इत्यादि जो भी भावना द्रव्य है उसमें मर्दन करके औषधियों को हम प्रयोग करते हैं। इसी तरह जब प्रॉपर मर्दन हो जाता है तो मर्दन के बाद उसमें सुगंध द्रव्य जैसे कि इलायची, दालचीनी, तेजपत, लौंग इत्यादि जितनी भी जो सुगंधित द्रव्य हैं जिसमें कि वोलेटाइल ऑयल्स होते हैं, इनको हम लास्ट मोमेंट पे इसको ऐड करते हैं और इसको ग्राउंड करते हैं। तो इस तरह जो प्रिपेयर्ड मांस है जिसको कि मर्दन के बाद एक सॉफ्ट मांस हमें मिलता है, उसको हम डायरेक्टली स्टिक मेकिंग मशीन में स्टिक बनाकर फिर उसको स्टिक कटर से पिल्स के रूप में बना सकते हैं, हाथ से स्फेरिकल रोल करके टैब बटी बना सकते हैं। और इसी मांस को हम फर्दर टैबलेटिंग में भी प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें कि मांस मिक्सचर के द्वारा या rapid mixer and granulator RMG के द्वारा या कुछ और हाईटेक मशीनें आजकल हैं उनका प्रयोग करके हम फर्दर ग्रेन्यूल बनाते हैं और ग्रेन्यूल में फर्दर हम लुब्रिकेंट इत्यादि डाल के फिर हम टैबलेट का निर्माण करते हैं। कुछ सामान्य सी जनरल बातें हैं जिनका हमें टैबलेट के समय बनाते समय, बटी बनाते समय ध्यान रखना चाहिए। जब भी फाइनल फॉर्मुलेशन में आए तो ज़्यादा ना तो ज़्यादा चिपकनी चाहिए उंगलियों में, और जब हम रोल करें तो वो बहुत ज़्यादा ना ड्राइड हो ना बहुत ज़्यादा सूखी हो और बहुत ज़्यादा ना लुब्रिकेंट हो, मतलब बैलेंस रहना चाहिए फार्मूला। अगर इसमें शर्करा या जैगरी अगर मेंशन्ड है तो pak of this should be the made in mild fire. अगर हमने पाक ही करना है तो इसको हम मध्यम अग्नि में, बहुत अल्प अग्नि में फायर करते हैं, जिससे कि वो नीचे से जले ना, कोई भी औषधि तत्व इसका डिकेड ना हो, ख़राब ना हो। एंड अगर किसी हमने ड्रायर में वो सूखने के लिए रखा है तब भी हमने इस चीज़ का ध्यान रखना है। Powder, the powder at the these ingredient are added to the pak and whiskey mix when still warm. और जब हमने पाउडर डालना है तो उसी समय जब गर्म में ही डालना है, क्योंकि ठंडा होने पे प्रॉपर मिक्सिंग नहीं हो पाती है। और vatak should be rolled and dried in the shade. और इसको कहीं भी जहाँ पे शेड है, डायरेक्ट सन हीट में नहीं सुखाते हुए, जहाँ पे शेड है शेड में रखे सन को सुखाते हैं। और आजकल इसके लिए इलेक्ट्रिक ड्रायर भी आ गए हैं और इसके अलावा कई सारे और इक्विपमेंट है, सोलर ड्रायर हैं, गैस ड्रायर हैं और बहुत सारी नई नई टेक्नोलॉजी आ गई है जिनका प्रयोग करके हम ड्राइंग में प्रयोग करते हैं। इसी तरह जो बटियों में जो रेशियो लेना है इनके वाइंडिंग मटेरियल का या इनके वेस्ट मटेरियल का, तो उसमें सर्वद सर्वाधिक प्रयोग होती है शर्करा, जिसको कि चार गुना लेते थे ट्रेडिशनल ज़माने में। गुड़ गुड़ लेना है तो दो गुना लेते थे। और गुगलू और मधु मधु कहते हैं शहद को, हनी को, तो इसको हम इक्वल क्वांटिटी में लेते हैं। और अगर लिक्विड लेना है तो इसको हम डबल क्वांटिटी में लेते हैं। तो इस मैंने आपको बटी का एक ट्रेडिशनल तरीका बना दिया कि कोई भी हमने जड़ी बूटी ली, मिनरल मेटल इत्यादि लिए, उनको हमने खरल में अच्छे से घोंट कर उसको एक पिंड बनाया, पिंड बनाकर उसकी हमने स्टिक बनाई, स्टिक बना के उनको छोटा छोटा तोड़ के रोल बना के हमने बटी के रूप में बना लेते हैं। और इसी को फर्दर अगर टैबलेट में बनाना हो तो टैबलेट को बनाने के लिए हमें टैबलेट मशीन की ज़रूरत होती है, विभिन्न प्रकार की कोटिंग इत्यादि मशीनों की ज़रूरत होती है। और इसमें मुख्य प्रोसेस ग्रेनुलेशन करना है, इसकी टैबलेटिंग करना है, इसकी कैप्सूलिंग करना है, इसकी पॉलिशिंग करना है और इसकी सॉर्टिंग, इंस्पेक्शन इत्यादि करना है। तो ये कि मॉडर्न पद्धति से जो भी टैबलेट निर्माण में जो इक्विपमेंट लगते हैं वो निम्नवत हैं। सबसे पहले हमने वेइंग बैलेंस लगता है, फिर हमने कोई भी ड्राई और वेट मिक्सिंग के लिए मास मिक्सर, आजकल इससे भी हाईएस्ट टेक्नोलॉजी में रैपिड मिक्सिंग ग्रेनुलेटर आ गए हैं। और जितने भी पाउडर इत्यादि द्रव हैं इनको छानने के लिए वाइब्रोसिफ्टर, वाइब्रोसिफ्टर में ये छन्नियाँ लगी होती हैं और ऑटोमेटिक ये शिफ्ट शिफ्टिंग के लिए मैकेनिकल इसमें वाइब्रेशन होता है, जिससे कि पाउडर मटेरियल छन जाता है। इसमें विभिन्न आकार की हमने जालियाँ लेनी होती हैं।
सोलह नंबर, बारह नंबर, आठ नंबर, दस नंबर, बीस नंबर, तीस नंबर, चालीस नंबर, साठ नंबर, अस्सी नंबर, सौ नंबर इत्यादि की जालियाँ हमें लेनी होती हैं। इसी तरह सुखाने के लिए हमारे पास इलेक्ट्रिक ड्रायर होते हैं और इससे भी और हायर वर्जन के इक्विपमेंट आ गए हैं, जैसे कि फ्लूइड बेड ड्रायर। इसमें हम गर्म हवा के द्वारा पाउडर को उड़ाकर हम सुखाते हैं और इससे भी और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आई है F B P fluid bed processor, जिसमें कि हम गर्म हवा के द्वारा पाउडर को उड़ाते हैं और ऊपर नोजल से लिक्विड को डालते हैं। यानी कि इसमें जो हमारी खरल वाली जो मर्दन प्रक्रिया थी, जिसमें हम औषधि द्रव को हम किसी जूस या स्वरस और क्वाथ में हम उसको मर्दन करते थे, उसका मिलाप करते थे, संयोग कराते थे, ये फ्लूइड बेड प्रोसेसर के द्वारा ऑटोमेटिक तरीके से आजकल किया जा रहा है। इसी तरह ऑटोमेटिक जो ब्लेंडिंग के लिए कोन ब्लेंडर आते हैं, ऑटो ऑक्टागोनल ब्लेंडर आते हैं और इनको छानने के लिए मैकेनिकल शिफ्टर आते हैं और टैबलेट के पंचिंग के लिए रोटेटरी टैबलेट मशीन आती हैं। इससे पहले पंचिंग मशीनें आती थी सिंपल आकार की, इसमें कि सिंगल पंच, मल्टी पंच और रोटरी टैबलेट मशीन, इसके बाद high speed rotary tablet machine जिसको कि एक्सप्रेस मशीनें भी बोलते हैं, और इसी तरह की multi layer rotary tablet machine आती हैं। और इसी तरह एक ट्रेडिशनल हमारे कोटिंग पान आते हैं जिसमें कि कोटिंग करते हैं, और इसमें भी अभी मीडियम स्केल के आने लगे हैं जिसमें कि स्प्रे गन इत्यादि अरेंजमेंट लगे रहते हैं और पूरा कमरा एक टेम्परेचर नियंत्रण होता है, जिसमें कि बाहर टैबलेट बेड और बाहर के टेम्परेचर में डिफरेंस होता है, जिससे कि जल्दी टैबलेटिंग जो कोटिंग होती है वो जल्दी से सूख जाए। तो इसके अलावा और भी लेटेस्ट अपग्रेड वर्जन आ गए हैं, जैसे कि ऑटो कोटर, मास्टर कोटर, जिनकी लागत बहुत अधिक होती है, महँगे होते हैं, लेकिन ऑटोमाइजेशन होता है और अगर इनकी लिमिटेशन है जब बहुत बड़े-बड़े बैच में प्रयोग करते हैं और इसके साथ मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ज़रूर बढ़ जाती है, लेकिन क्वालिटी बहुत इम्प्रूव होती है। इसी तरह इसकी टैबलेट काउंटिंग की मशीनें आती हैं, टैबलेट पॉलिशिंग की मशीनें आती हैं, इनकी इंस्पेक्शन बेल्ट्स आती हैं, ऑटोमेटिक प्रिंटिंग मशीन्स आती हैं, स्ट्रिप पैकिंग मशीन्स आती हैं। तो ये सारी की सारी मशीनें हम प्रयोग करते हैं। आप देखिए जीएमपी का किस तरह से प्रयोग होता है। ये किसी एलोपैथिक फैक्ट्री या यूनिट का दृश्य नहीं है, ये भारत सरकार आयुष मंत्रालय की ही यूनिट है। तो आप कह सकते हैं कि आज क्वालिटी और जितने भी डब्ल्यू एच ओ और मॉडर्न कंसेप्ट हैं ये आयुर्वेद में भी इंक्लूड हो गए। देखिए आपको क्लीन रूम कंसेप्ट के हिसाब से कैसे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होनी चाहिए, ये आप साइड में देख रहे हैं। आपके दाईं तरफ आपको पूरा स्टोर दिख रहा है। स्टोर में किस तरह से आपके स्टैकर के द्वारा मटेरियल लेने की व्यवस्था है। इसमें पैलेट रखी हुई हैं और पूरे पूरे स्लॉटेड एंगल्स रैक्स रखे हुए हैं। तो ये सारी की सारी जीएमपी की आवश्यकता है। आपको एक जस्ट रूबरू करने के लिए आपको दिखाया जा रहा है। ये देखिए पिसाई मशीन का कितना बढ़िया बेहतरीन मशीन आप देख रहे हैं। लेफ्ट में ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ ये ऑटोमेटिक साइज रिडक्शन यूनिट है जिसमें कि पिसाई होती है और विदाउट मैनुअल टच इसमें से कोर्स ग्राइंडिंग और फाइन ग्राइंडिंग करी जाती है और इसमें सॉर्टिंग, मेटल डिटेक्टर तक का सारा सिस्टम होता है। और ये सारी की सारी चीज़ें आयुर्वेद में आज प्रयोग होने लगी हैं। इसी तरह आप देख रहे हैं ये खरल इत्यादि यंत्र जिसमें कि ट्राइचुरेशन होता है और ये पैकिंग के यंत्र आप देख रहे हैं। इसी तरह ये जिसका मैंने उल्लेख किया rapid mixing and granulation RMG. RMG में हाई स्पीड ग्रेनुलेशन होता है और ये बहुत ही फास्ट और लेटेस्ट टेक्निक है जिसमें कि एलोपैथिक फार्मा में बहुत अधिक प्रयोग होती है, लेकिन अब इसको भी आयुर्वेदिक फार्मेसियों में प्रयोग किया जाने लगा है। जिसके बारे में आपको बता रहा था फ्लूइड बेड ड्रायर, इसमें कि हमारा एक 65 डिग्री टेम्परेचर प्लस माइनस पे कोई भी वस्तु सूख जाती है 20 मिनट में, जो कि 8 घंटे 10 घंटे में सुखाने में इलेक्ट्रिक ड्रायर से काम करते थे, वो आधा घंटे में वही काम ये मशीनें कर देती हैं। आप देख रहे हैं ये सब एक्सट्रैक्ट करने के लिए सारी मशीनें लगी हुई हैं। लेफ्ट में ऊपर की तरफ, लेफ्ट में नीचे की तरफ टैबलेट के रोटेटरी मशीन, एक्सप्रेस टाइप की मशीनें लगी हुई हैं। इसमें 16 स्टेशन, 27 स्टेशन, 8 स्टेशन, 4 स्टेशन, 55 स्टेशन इत्यादि इत्यादि 127 स्टेशन, ये सारी सारी मशीनें विभिन्न आवश्यकताओं के अनुरूप बहुत सारे मैन्युफैक्चरर बनाते हैं। आप राइट साइड में ऊपर की तरफ देख रहे हैं आरएमजी का इंडस्ट्रियल का बड़ा मॉडल है और ये ये नीचे आप देख रहे हैं जिसको कि डब्ल्यू एच ओ सिस्टम में आरएमजी को और एफबीटी को इसमें शिफ्ट करा गया है। इसी तरह आप देखिए इसमें आपको जो लेफ्ट हैंड में अपर साइड में जो फोटो दिख रही है इसमें कि आपका टैबलेट के लिए जो ऐसे नाइन मशीन होती है, ब्लिस्टर मशीन होती है, ब्लिस्टर पैक मशीन, वो रखी हुई है। और इसके बाईं दाईं तरफ आप देख रहे हैं ऐसे नाइन मशीन जिसमें कि कैप्सूलिंग इत्यादि का निर्माण होता है। और फर्दर इसके बाद लैब में विभिन्न प्रकार के chemical test, microbiological, pharmacognosy test और आयुर्वेदिक परीक्षा के हिसाब से इसका प्रॉपर परीक्षण करके इनको हम प्रयोग करते हैं। अब हम आते हैं Composition of tablet. Modern tablet बनाने के लिए एक सेट इंग्रेडिएंट के एक ग्रुप होते हैं जिनके लिए बिना हम टैबलेट का निर्माण नहीं कर सकते। कोई भी टैबलेट बनानी हो तो उसमें सेट कंपोजिशन होते हैं। जैसे पहला कंपोजिशन होता है एक्टिव इंग्रेडिएंट। एक्टिव इंग्रेडिएंट का मतलब कोई भी हर्ब, कोई भी मिनरल, कोई भी मेटल, कोई भी भस्म इत्यादि जो कि फार्माकोपिया या फॉर्मुलरी या हमारी Ayurvedic text book schedule first book में दिए हुए हैं, या हमने अपने अनुभव के द्वारा इस फार्मूले को अपना अगर कोई अनुभव अनुभूत योग किया है, प्रोप्राइटरी मेडिसिन कोई बनाई है, तो उसमें हम प्रयोग करते हैं। और इसमें हम एक्टिव के अलावा कुछ एडिटिव या एक्सिपिएंट डालते हैं और तब जाके टैबलेट का निर्माण होता है। और टैबलेट के डिफरेंट टाइप के ये सात कैटेगरी होती हैं। पहले कहते हैं डाइल्यूएंट, माने जो एक्टिव के अलावा जो भी बेस मटेरियल है जिससे कि टैबलेट का निर्माण होती है और जिसका कोई एक्टिविटी में कोई रोल नहीं है, बट उसके फिलर की तरह इनको हम यूज करते हैं डाइल्यूएंट मटेरियल को। जैसे कि आपका स्टार्च हो गया, कैल्शियम फास्फेट हो गया, आपका डीसीपी हो गया, कई सारे मटेरियल एमसीसीपी हो गया, ये सारे के सारे मटेरियल हमारे डाइल्यूएंट की तरह प्रयोग होते हैं। कुछ मटेरियल वाइंडर की तरह प्रयोग होते हैं जिसमें कि हम औषधि द्रव्यों को परस्पर वाइंड करते हैं जिससे कि वो टैबलेट प्रॉपर से बने। ग्रेनुलेशन के लिए बाइंडर बहुत आवश्यक होता है। तो बाइंडर में जैसे कि हमारा ट्रेडिशनल बाइंडर में गम अकेसिया आजकल पीवी के थर्टी पीवी के थर्टी चलता है, इसी के अलावा पीवी के नाइन्टी भी चलता है। इसके अलावा कई सारे और भी बाइंडर प्रयोग होते हैं जैसे कि जिलेटिन बाइंडर होता है, हैं। और मॉडर्न फार्मास्यूटिकल में आजकल स्टार्च पेस्ट द्वारा बाइंडिंग करने का सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक और टाइम टेस्टेड विधि को अपनाया जा रहा है। इसी तरह हमारा तीसरा फंडामेंटल आता है डीटी एजेंट, डिस इंग्रेडिएंट, जैसे कि स्टार्च है, क्रॉस कार्मेलोज सोडियम है, एसएसजी है, कई सारे हमारे पॉलीमर्स आते हैं जिससे कि हमारी टैबलेट की डीटी, जो कि टीटी कहते हैं कि जो कि पेट में जाने के बाद, स्टमक में जाने के बाद टैबलेट आधा घंटे में घुल जाए, तो उससे पहले तोड़ने के लिए इसमें कुछ डीटी एजेंट डाले जाते हैं। इसी तरह चौथे नंबर पे आते हैं लुब्रिकेंट एंड ग्लाइडेंट। टैबलेट के ग्रेन्यूल बनाने के लिए जिससे उनकी फ्लूइडिटी और जिनका प्रॉपर मूवमेंट बना रहे हॉपर से लेके पंच तक और प्रॉपर तरीके से ग्रेन्यूल बने और आपस में कोई इनमें रफेज ना हो, कोई स्मूथ टैबलेट बने, उसके लिए लुब्रिकेंट का प्रयोग कर, करते हैं, जैसे कि टेलकम इत्यादि। टेलकम है आपका, एरोसिल है, कई सारे मैग्नीशियम के कई सारे कंपाउंड आते हैं, मैग्नीशियम स्ट्रेट है, तो कई इस तरह के ग्लाइडेंट का प्रयोग करते हैं। कलरिंग एजेंट जिसमें कि अगर हमें कोई कलरफुल टैबलेट बनाती है, फ्लेवरिंग एजेंट कई सारे जैसे कि हम माउथ डिजॉल्विंग टैबलेट, जितने भी च्यूएबल टैबलेट बनाते हैं तो उनमें हम कुछ ऐसा फ्लेवर डालते हैं जिससे कि हमारा टेस्ट और रुचि के अनुरूप हो। स्वीटनिंग एजेंट, कुछ टैबलेट हम जो है अगर बहुत ज़्यादा कड़वा मटेरियल होता है तो उसको टेस्टी बनाने के लिए स्वीटनिंग मटेरियल का भी प्रयोग करते हैं। तो अगर नट सेल में देखें, अगर हम पूरे प्रोसेस को अगर रिव्यू करें तो हम पुनः देखेंगे कि जो भी प्रोसेस होती है उनको निम्न प्रकार के फ्लो चार्ट के द्वारा समझा जा सकता है। सबसे पहले हम कोई भी औषधि द्रव्यों की या एक्सीपिएंट की या एडिटिव्स की हम पहले वेइंग करते हैं। वेइंग बहुत क्रिटिकल प्रोसेस है, वेइंग अगर प्रॉपर नहीं होगी तो हमारा पूरा फार्मूला निर्दिष्ट रिजल्ट नहीं देगा। इसी प्रकार हम मिक्सिंग करते हैं। मिक्सिंग दो तरह से होती है, dry mixing and wet mixing. और फिर हम ग्रेनुलेशन करते हैं। ग्रेनुलेशन में हम आ, कोई ग्रेनुलेशन मशीन का प्रयोग करते हैं, ऑसिलेटर का प्रयोग करते हैं। फिर हम स्क्रीनिंग करते हैं। स्क्रीनिंग में हम प्रॉपर इनको साइजिंग करते हैं। साइज करके इसको हम वाइब्रोसिफ्टर से छान के ग्रेन्यूल के हम दाने बनाते हैं और दाने बना के इसको हम सुखाते हैं। सुखाने के लिए ट्रे ड्रायर, एफबीडी और एफबीडी का प्रयोग करते हैं। फिर इसकी स्क्रीनिंग करते हैं। स्क्रीन करने के बाद फिर हम ऑक्टागोनल ब्लेंडर में डाल के इसमें लुब्रिकेंट, डीटी एजेंट इत्यादि जो भी निर्दिष्ट पदार्थ हैं, फ्लेवर एजेंट इत्यादि, कलर इत्यादि जो भी पदार्थ हैं उनको हम डालकर इनको हम टैबलेट कंप्रेशन मशीन के द्वारा पंच करते हैं। कंप्रेशन के बाद हम कोटिंग करते हैं। कोटिंग के बाद हम इनमें सील कोटिंग करते हैं, फिर कलर कोटिंग करते हैं। कलर कोटिंग के बाद हम इसमें इंस्पेक्शन बेल्ट में इसको घुमाते हैं। इंस्पेक्शन बेल्ट में घुमाने के बाद या तो हम इसको कंटेनर में प्रयोग करते हैं अथवा इसको स्ट्रिप मशीन या ब्लिस्टर मशीन या एलू एलू मशीन, आजकल जो ब्लिस्टर का एक लेटेस्ट आ गया है जिसमें दोनों तरफ एल्युमिनियम की फॉइल होती है, उसका प्रयोग किया जाता है जिससे कि अधिकतम स्टेबिलिटी हमें प्राप्त होती है। Now come on the granulation. हमें क्यों आवश्यकता है ग्रेनुलेशन की? क्योंकि to prevent the segregation of the constituent of the powder mix, to improve the flow property of the mix, to improve the compaction characteristic of the mix. और इसके जो भी मेथड है, मेथड में है ड्राई ग्रेनुलेशन जैसे कि पहले बताया है, wet granulation and effect of the granulation method on the granulate structure. तो आपको पता ही है कि अगर हमने बहुत ज़्यादा अगर हाइग्रोस्कोपिक मटेरियल है तो हम ड्राई ग्रेनुलेशन से भी काम चला सकते हैं। अदरवाइज अगर मटेरियल अगर रफ है, शुष्क है, तो हमने वेट मटेरियल के द्वारा इनमें बाइंडिंग क्रिएट करते हैं जिससे कि ग्रेनुल प्रॉपर साइज के बन पाए। आप कंप्रेहेंसिव एक फ्लो चार्ट के द्वारा आप देख सकते हैं, ये जिसमें कि पूरी ग्रेनुलेशन टेक्नोलॉजी को एक डायरेक्ट दिखाया गया है कि कैसे डायरेक्ट कंप्रेशन के द्वारा, ड्राई ग्रेनुलेशन के द्वारा या वेट ग्रेनुलेशन के द्वारा हम टैबलेट बना सकते हैं। कुछ मॉडर्न में इस तरह की टेक्निक ज़्यादा प्रसिद्ध है जिसमें कि हम विदाउट ग्रेनुलेशन डायरेक्ट मटेरियल को डालते हैं और डायरेक्ट उसको फार्मूले को डाला, ड्रग लिया, डाइलुएंट लिए, ग्लाइडेंट लिए, डीडी एजेंट लिए, डायरेक्ट मिक्सिंग करके आपने लुब्रिकेंट डाला और कंप्रेशन कर दिया। और इसी तरह ड्राई ग्रेनुलेशन में हम क्या करते हैं कि सारे मटेरियल लेते हैं, ड्रग, डाइल्यूएंट, लुब्रिकेंट, इसको मिक्स करने के बाद कंप्रेशन करते हैं, कंप्रेशन करने के बाद कम्बिनेशन करके इसकी स्क्रीनिंग करते हैं, छानते हैं इनके ग्रेनुलेंट के साइज को, फिर उनको डीटी एजेंट, ग्लाइडेंट और लुब्रिकेंट डालकर ऑक्टागोनल ब्लेंडर में कंप्रेशन मिक्स करते हैं और फिर कंप्रेशन के लिए टैबलेट मशीन में भेज देते हैं। इसी तरह वेट मटेरियल में हम ड्रग और डाइल्यूएंट लेते हैं, उसको मिक्स करते हैं। वेटिंग मटेरियल में कोई बाइंडर या solvent, P V K thirty, I P A, M D C इत्यादि, या स्टार्च पेस्ट या जिलेटिन या गम अकेसिया, कोई भी नेचुरल बाइंडर या गुगलू, हनी इत्यादि जो भी फार्मूले में दिया है उसको लेके वेट ग्रेनुलेशन करते हैं, फिर इसको ड्राई करते हैं, स्क्रीनिंग करते हैं, फिर डीटी एजेंट, ग्लाइडेंट और लुब्रिकेंट को ऑक्टागोनल ब्लेंडर में डालकर कंप्रेशन के लिए भेजते हैं। कंप्रेशन के बाद जो टैबलेट पंचिंग है, पंचिंग के तीन स्टेप होते हैं। पहले स्टेप में हॉपर में हम मटेरियल डालते हैं तो डाई में मटेरियल भरता है, फिर एक कंप्रेशन का स्टेप होता है और इजेक्शन का स्टेप होता है। अर्थात कोई भी टैबलेट की तीन विशेष प्रोसेस होती है, fill the die, compress the tablet and eject the tablet. So my dear student, ये टैबलेट के लिए तीनों चीज़ें ज़रूर आप याद रखिए कि डायरेक्ट कंप्रेशन के द्वारा भी हो सकता है और ड्राई ग्रेनुलेशन के द्वारा भी हो सकता है, वेट ग्रेनुलेशन के द्वारा हो सकता है। और फिर कंप्रेशन, कंप्रेशन में तीन स्टेप आते हैं, डाई को फिल करना, कंप्रेस करना टैबलेट को और इजेक्ट करना। और फिर इसमें बहुत सारे जीएमपी के जितने मेजर्स हैं, सेफ्टी मेजर्स, क्वालिटी मेजर्स, उनको भी जोड़ देते हैं, जैसे मेटल चेक है, डीडस्टिंग है, कोटिंग है, पैकेजिंग है, इनका फर्दर सॉर्टिंग है। तो पुनः इसको रिपीट करते हैं, जितनी भी टैबलेट बनती है उसमें फिलिंग, कंप्रेशन और इजेक्शन तीन मुख्य क्रियाएं संपादित की जाती हैं। अब टैबलेट की कोटिंग पर आते हैं। कोटिंग, कोटिंग से हम क्यों करते हैं, क्योंकि जितने भी ये जड़ी बूटी, जितने भी नेचुरल मटेरियल होते हैं, ये नेचर, नेचर से प्रोटेक्ट नहीं होते हैं, तो, तो नेचर के नमी को अवशोषित करते हैं, सोखते हैं, नमी को ग्रहण करते हैं। और इस नमी को ग्रहण करने के बाद ये टैबलेट वक्त के साथ साथ पोरस हो जाती है और फिर ब्लिस्टर, फिर भंगुर होके ये टैबलेट टूटने लगती है या सॉफ्ट हो जाती है, इसकी हार्डनेस जो है लूज हो जाती है, जिससे कि फ्राइबिलिटी इत्यादि हमारे फर्दर दोष क्रिएट होते हैं। तो इसीलिए इसमें हम कोटिंग करते हैं। कोटिंग कई तरह की होती है, प्राइमरी कोटिंग, सेकेंडरी कोटिंग, और इनके यूज़ मटेरियल जिसका, जिसकी कोटिंग करी जाती है उस आधार पर भी कोटिंग होती है। शुगर कोटिंग भी कहलाती है, फिल्म कोटिंग, इक्वस कोटिंग जिसमें कि पानी के मटेरियल का प्रयोग करते हैं और कुछ कोटिंग में इक्वस और हाइड्रो अल्कोहलिक मटेरियल का प्रयोग करते हैं और कुछ ट्रांसपेरेंट कोटिंग होती है। और इसके लिए आपको पहले हम आपको बता ही चुके हैं कि जितने भी इंस्ट्रूमेंट हैं उसके लिए कोटिंग पान है, ट्रेडिशनल कोटिंग पान, इसके बाद अभी एक मीडियम स्केल का coating pan with spray gun assembly अभी प्रयोग होता है, इसका सर्वाधिक मात्रा में प्रयोग किया जाता है। और बहुत ज़्यादा महंगे और हायर इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट आ गए हैं जैसे कि ऑटो कोटर और master coater. Now dear friends, now come on the basic problems of the tableting. कोई भी काम करते हैं तो आपको पता ही है कि जो है कुछ सिद्धांत होते हैं, कुछ बातें होती हैं, कुछ सावधानियां होती हैं, कुछ इंस्ट्रक्शन होते हैं, कुछ क्रिटिकल पॉइंट होते हैं, कुछ समझ होती है और कुछ जो है सैद्धांतिक अनुभव होते हैं, कुछ प्रैक्टिकल ज्ञान होता है। अगर इनमें कुछ कमी रह जाए, इसमें कोई परेशानी हो मटेरियल से लेके किसी भी प्रोसेस में, किसी भी जगह पे, कहीं मॉनिटरिंग में, कहीं ज्ञान में, कहीं टेक्निकल ट्रेनिंग में, कहीं भी दिक्कत हो तो निम्न प्रकार की प्रॉब्लम जनरेट हो सकती है, जैसे कि कैपिंग, जैसे कि लेमिनेशन, चिपिंग, क्रैकिंग, बीच से क्रैक कर जाना, स्टिकिंग, उसके ऊपर जो है लेयर चढ़ जाना, picking, winding, moulding, double impression, granule size distribution, poor flow, अगर हम ग्रेन्यूल बनाते हैं उसका फ्लो प्रॉपर ना हो पाना, punch variation, hardness variation, size variation इत्यादि इत्यादि कई तरह की प्रॉब्लम्स रहती हैं। तो हमें प्रॉपर सैद्धांतिक अनुभव के द्वारा और प्रैक्टिकल ज्ञान के द्वारा किसी योग व्यक्ति से जब हम ये गुरु शिष्य पद्धति से ज्ञान प्राप्त करते हैं तो निश्चित रूप से इन प्रॉब्लम को कम करा जा सकता है। आपका पेशेंस हेयरिंग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और इसी तरह आप टच में रहिए और हमारे भेषज कल्पना के जितने भी महत्वपूर्ण विषय हैं और रसशास्त्र के जो महत्वपूर्ण विषय हैं उनको पुनः अन्यत्र दूसरे ऑनलाइन लेक्चर में आपको हम संबोधित करेंगे और आपकी जो भी क्वेरी है, जो भी आपके प्रॉब्लम्स हैं, उनको हमें आप फ़ोन पर और ईमेल पर आप हमें भेज सकते हैं। धन्यवाद।